नमस्कार, मैं हिमांशु कुमार, आप देख रहे हैं Bharat Live. विधानसभा के अंदर विधायकों को जिस कदर पीटा गया था, घसीटा गया था, वो दृश्य पूरे देश में वीडियो के रूप में वायरल हुआ था और Bihar सरकार की खूब किरकिरी हुई थी। हालांकि इसके बाद तेजस्वी यादव ने ऐलान कर दिया था कि अगर जिम्मेदार पुलिस पदाधिकारियों पर कार्रवाई नहीं होती है तो वो अगले पाँच साल तक विधानसभा का जो है बहिष्कार करेंगे। हालांकि नीतीश कुमार का इस पर बयान था कि पुलिस अधिकारी इसके लिए जिम्मेदार नहीं है, बल्कि विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा के कहने पर उन्होंने किया, क्योंकि पूरे विधानसभा के अंदर जो कुछ होता है वो विधानसभा अध्यक्ष निर्धारित करते हैं। इसके बाद बाकायदा विधानसभा अध्यक्ष ने स्पष्ट कर दिया था कि जो भी पुलिस पदाधिकारी इसके लिए जिम्मेदार हैं उन पर कार्रवाई की जाएगी। लेकिन ये भी कहा था कि जो विधायक जिन्होंने अमर्यादित व्यवहार किया आसन के साथ, यानी विधानसभा अध्यक्ष के साथ, उन पर भी बराबर रूप से कार्रवाई होगी। हालांकि इसके बाद विधानसभा अध्यक्ष पीछे हट गए थे। इसके बाद एक खबरें चल पड़ी थी कि विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा पर कहीं ना कहीं जेडीयू के नीतीश कुमार या फिर बीजेपी के आलाकमान से दबाव पड़ा है। लेकिन अब इसको लेकर एक बड़ी खबर आ रही है। बाकायदा विधानसभा अध्यक्ष विजय सिन्हा ने पटना के बता दें आयुक्त और आईजी के साथ बैठक करी है, जिसमें इस मसले को का, काफ़ी गंभीरता से लिया गया और कहा गया कि विधानसभा की जो गरिमा है उसका ख्याल रखा जाना चाहिए, विधायकों के साथ सौम्य पूर्वक व्यवहार होना चाहिए, जो व्यवहार और मर्यादा का लक्ष्मण रेखा है उसे क्रॉस नहीं करना चाहिए। और इसको लेकर बाकायदा सचिवालय के अंदर, विधानसभा के अंदर की जो फुटेज है उसको जमा किया गया। तेजस्वी यादव ने जो वीडियो फुटेज अवेलेबल कराया है उसकी भी जांच की जाएगी। बाकायदा विजय सिन्हा ने इसे सरसरी निगाह से देखा और बाकायदा आईजी को यह आदेश दिया है, निर्देश दिया है कि इन तमाम फुटेज की जांच की जाए और इसके लिए जो भी पुलिस अधिकारी जिम्मेदार हैं उस पर सख्त सख्त कार्रवाई की जाए, क्योंकि कोई भी माननीय विधायक के साथ इस तरीके से बदसलूकी नहीं कर सकता है। कहा जाता है कि उस वक्त जो विपक्ष के विधायक थे उन्होंने आसन को घेर लिया था, जिसके बाद मार्शल को बुलाना पड़ा था। हालांकि इसके बाद विपक्षी पार्टियां ये आरोप लगा रही थी कि मार्शल जो हैं उन्हें पकड़कर बाहर कर सकती थी, लेकिन जिस तरीके से लात घूंसों से पिटाई की गई, धक्का मुक्की गई, फैट से मारा गया, जिसके बाद कहीं ना कहीं नीतीश कुमार जो है निशाने पर थे। हालांकि विपक्षी पार्टी ने कहा था कि उन्हें विजय सिन्हा से कोई दिक्कत नहीं है, बल्कि नीतीश कुमार ने अपने स्वजातीय गुंडों से पुलिस पदाधिकारियों से पिटाई करवाई थी। अब इसको लेकर विजय सिन्हा एक बार फिर से फॉर्म में लौट चुके हैं और बाकायदा यह आदेश दिया जा चुका है, जिन पुलिस पदाधिकारियों ने माननीय विधायकों के साथ मारपीट करी थी अब उन पर जो है गाज गिरने वाली है। तो एक बड़ा फैसला कह सकते हैं, क्योंकि पिछले दफ़ा विजय सिन्हा ने स्पष्ट तौर पे तौर पे कह दिया था कि पुलिस पदाधिकारी पर कोई कार्रवाई नहीं होगी। इसके उलट विधायकों पर कार्रवाई की बात की थी, लेकिन अब कहीं ना कहीं वो बैकफुट पर है। तो कहीं ना कहीं आपका सकते विपक्ष काफ़ी मजबूत है, जिसको लेकर बाकायदा सत्ता पक्ष को बार बार बैकफुट पर होना पड़ रहा है। और इस मसले को लेकर बाकायदा वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो गए थे पूरे देश में, जिसकी वजह से अब सरकार को झुकना पड़ा है और जिम्मेदार पुलिस पदाधिकारियों पर अब कार्रवाई होगी। आप देखते रहें Bharat Live, हम आपको पल पल की खबरों से लगातार अपडेट करते रहेंगे।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो सब्सक्राइब बटन दबा के चैनल के सब्सक्राइब कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।